नमस्कार, आप सभी का स्वागत है AReal News चैनल में। एक लड़की भीगी भागी सी, ये गाना आप सभी ने सुना है, लेकिन इमेजिन कीजिए इसका मेल वर्जन कैसा होगा, देखने में और सुनने में दोनों। ओके, अगर आप इमेजिन नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं, आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। वैसे चिंटू त्यागी नाम तो आपने सुना ही होगा। Kartik Aaryan डिम्पल बॉय अपने इस नाम से पूरे बॉलीवुड में फेमस हैं, और वो भी लोगों के दिल के हिस्सों को दो भागों में बांटने के लिए। वैसे प्यार, इश्क, मोहब्बत तो बहुत हो लिया पहले, लेकिन अब वही चिंटू काफ़ी मैच्योर भी हो चुके हैं। वैसे आपको बता दें, नेटफ्लिक्स मामा अपना न्यू प्रोडक्ट मार्केट में बेचने निकल चुके हैं और उनके सामान का नाम है धमाका, जिसमें हम सभी के चहीते Kartik Aaryan अब लीड रोल प्ले करने वाले हैं। आज ही उसका टीज़र रिलीज़ हुआ है, तो सोचा चलिए आपको बता देते हैं कि आखिर उसके टीज़र में क्या छिपा है। जो सवाल पहले मेरे मन में था वही सवाल आपके मन में भी होगा कि ये फिल्म आखिर किस बारे में है। ये मूवी पूरी तरीके से मुंबई बेस्ड है, जिसमें मुंबई को कुछ आतंकवादी पूरे मिट्टी के ढेर में मिलाने की बहुत ज़ोर से कोशिश कर रहे हैं। इसका साफ मतलब यही है कि अब बॉम्ब ब्लास्ट होने वाला है मुंबई में। अब इस बॉम्ब ब्लास्ट से कार्तिक का आखिर क्या लेना देना है, यही हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और ये मूवी भी इसी बात पर बेस्ड है। हमारे कार्तिक भैया एक न्यूज़ रिपोर्टर हैं और अचानक से उनके पास एक मज़ेदार कॉल आता है, और ये फ़ोन कॉल किस बारे में है मैं आपको वो बताती हूँ। बॉम्ब ब्लास्ट की पूरी डिटेल प्लस उसके लाइव टेलीकास्ट से कार्तिक भैया का बहुत ही ज़्यादा गहरा संबंध है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, आज के दौर में न्यूज़ सुनाई नहीं जाती, न्यूज़ बनाई जाती है। एक्चुअल चीज़ें क्या होती हैं और हम क्या सुनते हैं, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। और इस मूवी में जो चिंटू हैं वह मीडिया के डार्क साइड को उजाले में बदलना चाहते हैं, लेकिन उन्हें लालच दी जाती है। अब मीडिया चैनल वालों के पास सिर्फ दो ही ऑप्शन होते हैं, या तो वो इंसानियत को चुने या ब्लैक मनी को चुने। यहाँ भी एक तरफ पैसे का कुआं है और दूसरी तरफ मुंबई की किस्मत। और हमारे चिंटू भैया क्या फैसला करेंगे, वही इस मूवी का असली धमाका होगा। डायरेक्ट पॉइंट पे आते हैं कि टीज़र कैसा है। टीज़र न्यू है, यूनिक है, लेकिन अंदर की बात यह है कि माल एकदम चोरी का है। ये फिल्म एक फिल्म पर बेस की गई है और फिल्म का नाम है The Terror Live. ये कोरियन फिल्म है और ये जो धमाका मूवी है ये इसी का रीमेक है। यहाँ आप बोल सकते हैं कि इस कोरियन फिल्म की हिंदी अडप्टेशन है। बस अब बॉलीवुड में बचा ही क्या है, रीमेक पे रीमेक, रीमेक पे रीमेक, रीमेक पे रीमेक बनते ही जा रहे हैं।
अब रीमेक ही क्लासिक बॉलीवुड की असली पहचान बन चुकी है। खैर, अब छोड़िए इस बात को, अब कुछ अच्छी बातें करते हैं। फिल्म कौन बना रहा है ये जानकर आपको बहुत ही खुशी होगी। नीरजा मूवी और आर्या वेब सीरीज़ का नाम तो आपने सुना ही होगा। इन दोनों मूवीज़ को बनाने वाले इंसान ने ही इस फिल्म को भी बनाया है। इस फिल्म को बनाने वाले डायरेक्टर का नाम है Ram_Madhvani. और साथ ही आपको बता दें, फिल्म को प्रोड्यूस Ronnie_Screwvala कर रहे हैं। इसका मतलब यही है कि राम जी ही Kartik Aaryan को कठपुतली बनाकर इस फिल्म में डांस करवाने वाले हैं। और हाँ, सेक्रेड गेम्स देखा है ना आपने? इन मैडम को पहचानते होंगे आप जिन्होंने गायकोंडे की ज़िंदगी को नरक बना दिया था। और इस फिल्म में भी ये कार्तिक के लिए एक यमराज बनकर प्रकट हुई हैं। सीधी बातों में कहें तो ये औरत इसकी बॉस है, जिनके इशारों पे चिंटू बॉम्ब ब्लास्ट के दलदल में कूद गए हैं। वैसे आप टीज़र देखेंगे तो खुद ही समझ जाएंगे। और उससे भी ज़्यादा मज़ेदार बात यह है कि इस मूवी की शूटिंग सिर्फ पंद्रह दिनों में ख़त्म हुई है। और ताजुब की बात यह है कि चिंटू को दस दिन के काम के लिए बोनस भी मिला है, और वो बोनस है बीस करोड़ का। भाई तरक्की हो तो कुछ ऐसी, वरना ना ही हो। वैसे कार्तिक के लिए फिल्म बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि उन्हें क्रेज़ी और बचकाने एक्टर्स प्ले करना काफ़ी अच्छा लगता है। लेकिन वो क्या है ना कि जनता अब इनके बचकाने हरकतों से बहुत ही ज़्यादा बोर हो चुकी है, इसलिए ये मार्केट में अपना एक राउडी वाला नेचर लेकर आए हैं। ये फिल्म उनके लिए करियर चेंजिंग फिल्म साबित हो सकती है, क्योंकि इस बार इनका रोल काफ़ी सीरियस और काफ़ी चैलेंजिंग भी होगा। बस अब डर इस बात का ही है कि कार्तिक अपनी ओवर एक्टिंग से जनता को चूना ना लगा दें। वैसे आपको ये टीज़र देखकर कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना बिल्कुल ना भूलें। आपको Kartik Aaryan कैसे लगे, हीरो या फिर ज़ीरो, हमें ज़रूर बताइएगा। वैसे इन चिंटू का जो गेम है वो यहीं ख़त्म नहीं होगा, इसके बाद वो अगली दो मूवीज़ में भी नज़र आने वाले हैं। तो आप भी मंजुलिका मैडम से मुलाकात करने के लिए रेडी हो जाओ, क्योंकि Kartik Aaryan की न्यू मूवी अब आने वाली है, उसकी शूटिंग चल रही है और मूवी का नाम है भूल भुलैया टू। और आपको तो पता ही है धमाका मूवी जो है उसके लिए आपको थिएटर में कभी नहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि ये मूवी नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हो रही है। बाकी इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा हो और अगर आपको मेरी कोई गलती नज़र आई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।